तो जितने लोग भी वीडियो देख रहे हैं सबसे पहले मैं आप लोग से एक सजेसन चाहता हूँ कि यार मैं किस टोपिक के उपर वीडियो बनाओ यह आप मुझे कॉमेंट सेक्षन पर जरूरी बताना मैं गेमपलेज भी ला सकता हूँ टिपस और ट्रिक्स ला सकता हूँ न्यूज दे सकता हूँ और मितबश्टर ला सकता हूँ तो यह सारी चीजों में से आपको क्या चाहिए आप लोग सबसे पहले यह जाओ मुझे कॉमेंट सेक्षन में बताओ क्यूंकि यह मेरे लिए बहुत ज़रूरी है तो बाकी वीडियो को इस्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि क्या कुछ नया हमारा उस नए सीजन पर आने वाला है और आपको वो लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए मैं आपको लाश्ट में बताऊंगा तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आप लोग को यहां टायर रिवोट देखने को मिलता है जहां पर आप लोग देख सकते हो कॉंकरर फ्रेम वो सीजन वन साइकल वन सीजन टू और यह आउटफिट और ग्रोजा की स्कीन आपको मिलने वाली है और साथ यह पैरसूट इस दुवार की कॉंकरर की मतलब जो फ्रेम है वो आपको कैसा लगा आप मुझे कॉमेंट सेक्शन पर जरूर बताना क्यूंकि यह मुझे बहुत ज़्यादा खतरनाक लगा है और इस वीडियो का क्रेट मैं देने चाता हूँ मैट दमीचा भाई को उनका चैनल का लिंग आपको डिस्क्रिप्सन पर मिल लागा आप लोग उने भी चेक आउट कर सकते हो तो यहाँ पर देख सकते हो यह वाली आउटफिट क यहाँ पर आप लोग देख सेथे हो रेड रेड वाइट वाइट वसे रंग बिरंगा सा है बट रेड वाइट ज्यादा इसमें हो रखी है और काफी ज़्यादा अच्छा से यह ग्रोजा की स्कीन है और मेरे ख्याल से सब इसी को यूज़ करने वाले हैं क्योंकि इससे पह आप लोग को कैसा लगा यह भी आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्शन पर बता सकते हो उसके बाद एक पहरा सुट की स्कीन है आप लोग नीचे यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर सीजन टू लिखा हुआ है तो नया सीजन आपको बता है साइकल वन का सीजन टू हमारा आने वाला है तो यहाँ पर देख सकते हो वह सैप का एक मुखड़ा चहरा जो भी बना हुआ है और यह वारे भी काफी अच्छे लगी मुझे उसके बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हमारा साइकल वन सीजन टू का वह फ्रेम और साथी साथ बाकिस चीज़े आप लोग देख पाओगे तीन आउटफिट है तीनों आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगी फ्री में तो नहीं बोल सकते हैं जो लोग रोयल पास लेंगे उन्हें मिलेगी साथ साथ यह M16 की स्कीन आप लोग देख सकते हो काफी तगड़ी लग रही है M16 A4 की है M4 की रहती तो और यह था एक ट्रेलर ठीक है ट्रेलर आप लोग का खतम हो चुका है उसके बाद मैं आपको आर्पे रिवार्ट दिखाता हूं सारे वन बाइवन आपको वह देखके काफी जादा अच्छा लगेगा तो यहां पर आप सेप स्पेसल 3 ठीक है सेप स्पेसल है जैसा कि मैंने बो देखने को मिलेगी उसके बाद 2 पर देख सकते हो 3 पर यूसी मिलेगी और यह कुछ खास नहीं है तो हमें दिरे-दिरे आगे बढ़ना होगा और आगे बढ़के मैं आपको दिखाऊं ना की और भी क्या-क्या चीज़ है अच्छी आपको देखने को मिल सकती है इसमें पहल आगे चलने पर लेवल 5 पर आपको इसका हेड़ गेर भी देखने को मिल जाएगा लेवल 1 पर आउटफिट और लेवल 5 पर वह हेड़ गेर आपको देखने को मिलेगा जो कि मैं जो मैंने वह बोला सहरा टाइप में है उसके बाद और आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ लेवल 10 पर आपको बैकपैक की स्कीन बगल पर दिख रही होगी बीट में कुछ खास नहीं इसलिए मैं वह सब में आपको दिखाऊंगा नहीं सबसे पहले आप लोग यहाँ पर 10 पर बैकपैक की स्कीन देख लो जो की काफी जादा अच्छा लग रहा है देखने में और य आपको साइट पर दिख रही होगी यह वाला अपका प्लेन का स्कीन जो की अभी मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ जो की 20 अरपी पर होगा यह भी मुझे काफी जादा सही लग रहा है लेकिन पैरा सुट के स्कीन भी काफी जादा क्यूट है फ्री वाला भी आप इमोट है मेरे क्याल से काफी जादा टाइम ले रहा है यह इमोट होने में या मैंने दो बर प्ले कर दिया वो मुझे समझ नहीं आया ठीक है लेकिन यह इमोट बोलू सची तो मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया यह अगर आरपी में भी होता ना यह लोग लेने के नि कर दो शतनी है पता निक्या है आप लोग देख सकते हूँ यह पूरा रोयल फास होने वाला है सएफ सेब एस पैसल है तो आपको फल सबजीयां ही देखने को मिलेगी चिकन वटर नहीं मिलेगा इसमें देखने को क्योंकि यहाँ सभी साएद नॉन विजिटम तो साइद में जितने पर मिली जाता है ठीक है तो आप लोग यहां पर देख सकते हों काफी ज़्छा लग रहा है यह देखने में उसके बाद आगे की बात करें तो आप लोग का 25 अरपी में एक free का outfit देखने को मिलेगा चीता टाइम लग रहा है यह मेरे को legendary suit outfit ठीक है legendary suit outfit जो है वो काफी ज़्छा लग रहा है देखने में आपको भी काफी ज़्छा लग रहा होगा देखने में اور मेरे ख्याल से बहुत लोग यह पहनने वाले हैं क्योंकि यह सच में बहुत यह अच्छा है उसके बाद आगे की ब देखने को मिले एक रूम कार्ड है बस उसके बाद आपको यहां पर 30 आर्पी पर यह वाला इमोट देखने को मिलेगा और यह वाला सबसे बहुत देखला आप लोगो कैसा लगा आप लोग सकते हो और इसकिनкимиरे ब 낮 और भास है तो मेरे को इच्छी नहीं लगी बट काफिया और क्या बोलते हैं उसे मेने यह यह तो बंदुकों भी बोलते हैं उसे तो उसे प्राइस टेग लगा कर देखने में लग रहा है पूरा का पूरा वजी टेवल नारकेट बना रहा है इस वर का रोईल पास आप लोग देखी सकते हो उसके बाद जैसे से आगे वढ़ेंगे औ जो मैंने बोला था M60 A4 की ये वाली गन आपको इसकीन फिदी में मिलेगी जो कि काफी ज़्यादा प्यारा लग रहा है देखने में एकदम येलो परपल सभी ग्रीन सभी कलर है इसमें आप लोग देख सकते हो मैं जैसा कि मैंने बोला बेजी टेवल मार्केट बना रखा है त कि स्किन तो काफी अधा अच्छी लगी ही उसके बाद हम लोग और आगे बढ़ेंगे तो और भी काफी सारी चीजा आपको देखने में लगी वो भी मैं आपको 1 x 1 सारी चीजे आपको दिखा देता हूं तो यहाँ पर रूम काड़ वगेर है जो कि मैं आपको नहीं दिखा पास में आप लोग बताना इस बार का रॉयल पास आपको कैसा लगा मैं अगर अपना उपेडियन दी तो मेरे को बहुत ज्यादा जखकास लगा इस बार का रॉयल पास और मैं यह तो 100% खरीदने वाला हूं बाकि आप लोग को लगा आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्शन पर सकते हो आप लोग मुझे जरूर करना कॉमेंट सेक्शन पर जाओ वहाँ पे लिग दो कि यार वहाँ पे मुझे कॉन सा वीडियो डालना चाहिए लीक्स वगेरा डालनी चाहिए या फिर मैं ट्रीव सेंट्रिक्स लाओं मिट बश्टर लाओं की गेंप्ले लाओं मेरा एक 1000 subscriber जैसे ही complete हो जाएंगे मैं उस पर करने वाला हूँ 10 Royal Pass का giveaway तो अगर आपके पास मौका है अगर आप Royal Pass फ्री में लेना चाहते हो तो उस चैन को जाके subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ share करो जैसे ही उसमें 1000 subscriber complete हो जाएंगे मैं उसका मदब जो अभी hide कर रहा है subscriber उसे हटा दूँगा और 10 Royal Pass का announcement कर दूँगा वैसे मैंने पहले भी कर रहा था बढ़ वो complete नहीं हुआ तो मैंने Royal Pass का giveaway नहीं किया जैसे एक 1000 subscriber कभी भी complete होते हैं मैं आपके लिए Royal Pass का giveaway लेके आउँगा पांच उनर पास बोला था इसमार मैं 10 बोल रहा हूँ ठीक है 10 ले आउँगा बस आप लोग 1000 subscriber किसी तरग जल्दी से जल्दी complete करा दो और जो मेरे regular viewers हैं यार प्लीज आप लोग वोस चैनल को जाकर subscribe कर लो और आप लोग मुझे comment section पे अपना opinion बाकि सारी चीज़े बता सकते हो कि मैं किस टाइप की वीडियोस बनाओं और gameplays लाओं की ना लाओं क्योंकि gameplays लाओं गार लाओं गा तो मैं उस second channel पे ही लेके आओंगा और बहुत से लोग पूझ रहे थे कि मेरा जो id scam हुआ था उसका क्या हुआ तो यार मेरा id scam जो हो गया था वो बिल्कुल सही हो चुका है और आप लोग को मैंने उसका चैनल का लिंक दे दिया था रिपोर्ट मारने के लिए जिसने मेरे साथ scam किया था तो आई होप यार आप लोगों ने मार दिया होगा रिपोर्ट बाकी इस वीडियो में इतना ही हमें मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में नई information के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में चैहिन मंदे मातरम भार्दमाता की जैए